मनुष्य की अकाल मृत्यु क्यों होती है? मनुष्य की आयु क्यों घट जाती है? मुक्ति क्या है? मोक्ष क्या है? कैवल्य क्या है? मनुष्य को दुख ही क्यों होता है? मनुष्य यह जीवन क्यों लेता है? अविद्या क्या है? क्लेश क्या है? और इन सब की जननी क्या है? मनुष्य बंधनों में क्यों बंधा हुआ है? मनुष्य के मोक्ष की प्राप्ति कैसे होती है? अपने अस्तित्व का ज्ञान कैसे होता है? क्या है मनुष्य का पूर्ण आहार? क्यों मनुष्य अपने जीवन के बंधनों से मुक्त नहीं हो पा रहा है? ऐसे अनेक प्रश्न जब मनुष्य के मन में आते हैं तब वह ईश्वर की ओर बढ़ता है। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है सहस्त्रार साधना केंद्र एसोसिएशन में। आज इस वीडियो के माध्यम से हम इन समस्त प्रश्नों के उत्तर। अतो मुक्ति जिज्ञासा, इस कारण मुक्ति जिज्ञासा है। मुख्य लक्ष्य मुक्ति। जब मनुष्य अनुमान से ही क्यों न हो इस सृष्टि के वास्तविक स्वरूप को, इस सृष्टि के और उसके अपने बीच विद्यमान संबंध को समझ जाता है, तथा जब इससे आगे जाकर वह यह जान लेता है कि वह माया के अंधकार के कारण ही कुछ देख नहीं पाता है और वह माया के बंधन ही हैं जो उसे अपनी आत्मा की विस्मृति की गर्त में पकड़े रखते हैं और उसके समस्त दुखों को जन्म देते हैं, तो स्वाभाविक ही वह इन सब झंझटों से मुक्त होना चाहता है। तब माया के बंधन से मुक्ति ही उसके जीवन का मुख्य लक्ष्य बन जाती है। आत्म स्वरूप में स्थित होना ही मुक्ति है। अपने स्वरूप में या आत्मा में अवस्थित रहना ही मुक्ति है। जब मनुष्य माया के इस भाव उत्पन्न सृष्टि से ऊपर उठता है और इसके प्रभाव की पहुंच से पूर्णता बाहर हो जाता है, तब वह बंधन से मुक्त हो जाता है और अपने सत स्वरूप अर्थात अनंत परम तत्व में अवस्थित हो जाता है। तब सभी कलेशों का निवारण और परमार्थ की सिद्धि होती है। मुक्ति ही मोक्ष है, या मुक्ति प्राप्त करने पर मनुष्य सारे क्लेशों से मुक्त हो जाता है और उसके हृदय की सारी इच्छाएं, आकांक्षाएं पूर्ण हो जाती हैं। अतः उसके जीवन का मुख्य लक्ष्य उसे प्राप्त हो जाता है। अन्यथा अपूर्ण कामनाओं से जन्म जन्मांतर में व्याप्त दुख प्राप्त होता है। मनुष्य को दुख क्यों होता है? परंतु जब तक मनुष्य अपने स्थूल शरीर के साथ एकात्म होकर रहता है, अर्थात स्थूल शरीर को ही अपना अस्तित्व मानता है और अपनी आत्मा में स्थित नहीं हो पाता है, तब तक उसके हृदय की इच्छाएं अतृप्त रहने के कारण उसे खलती रहती हैं। उन्हें पूरा करने के लिए उसे बार बार माया के अधीन रक्त मांस का शरीर धारण कर जीवन के इस रंगमंच पर आना पड़ता है और न केवल वर्तमान परिस्थिति में बल्कि भविष्य में भी जीवन और मृत्यु के सारे दुख उठाने पड़ते हैं। क्लेश अविद्या से उत्पन्न होता है। भाव में अभाव, अभाव में भाव, इस प्रकार का बोध अविद्या है। अविद्या की परिभाषा क्या है? जो अस्तित्व में ही नहीं है उसके अस्तित्व के बारे में भ्रांत धारणा होना ही अविद्या है। अविद्या के द्वारा मनुष्य यह सोचता है कि जो कुछ है वह यह स्थूल जगत ही है और उसके पार कुछ नहीं है। वह यह भूल जाता है कि यह स्थूल जगत वास्तव में कुछ भी नहीं है। यह तो केवल स्थूल जगत के बोध से परे स्थित एकमात्र सत्य sanatan परम तत्व की पृष्ठभूमि पर खेला जा रहा कल्पनाओं का खेल है। यह अविद्या न केवल अपने आप में एक क्लेश है बल्कि मनुष्य के अन्य सारे क्लेशों की जड़ भी है। ध्रुवता की द्विध शक्ति से युक्त अविद्या अहंकार, आसक्ति, राग, द्वेष के रूप में अभिव्यक्त होती है। उस अविद्या की आवरण शक्ति से अहंकार और आसक्ति से उत्पन्न होती है और विक्षेप शक्ति से राग द्वेष। आत्मा व स्थूल शरीर का भेद न कर पाने से उत्पन्न ज्ञान अहंकार है। प्रकृति से प्राप्त संस्कार ही आसक्ति है। सुख देने वाले विषयों की तृष्णा राग है। दुख देने वाले विषयों के त्याग की तृष्णा ही द्वेष है। यह अविद्या समस्त क्लेशों की जननी कैसे है, इसे समझने के लिए हमें यह याद रखना आवश्यक है कि अविद्या कुछ ना होकर माया या अंधकार का एक व्यष्टिवाचक कण है और इसलिए इसमें माया के दोनों गुणधर्म विद्यमान होते हैं। एक है इसकी अंधकार फैलाने की शक्ति, जिसका प्रभाव मनुष्य को जड़ सृष्टि के परे कुछ भी देखने नहीं देता है। अंधकार फैलाने की यह शक्ति ही अस्मिता या अहंकार अर्थात आत्मा की शरीर के साथ जो केवल अणु अर्थात ब्रह्मांडी शक्ति के कणों की परिवृद्धि मात्र है, तदुप्रता उत्पन्न करती है और यही शक्ति अभिनिवेश या जड़ सृष्टि की वास्तवता तथा उसकी परम सत्यता में विश्वास को अंध दृढ़ता प्रदान करती है। माया के दूसरे गुणधर्म के प्रभाव से अविद्या अपनी ध्रुवित अवस्था में कुछ विषयों के प्रति आकर्षण उत्पन्न करती है तो कुछ विषयों के प्रति विकर्षण। जिन विषयों के प्रति वह आकर्षण उत्पन्न करती है वे सुख उपभोग के विषय होते हैं। इन विषयों में आसक्ति की भावना या राग उत्पन्न होता है। जिन विषयों के प्रति विकर्षण अनुभव होता है वे दुख के विषय होते हैं, उनके प्रति द्वेष उत्पन्न होता है। कर्म क्लेश का कारण है, उसका विपाक ही दुख है। मनुष्य बंधनों में बंधा हुआ क्यों है? अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष एवं अभिनिवेश, इन पांच क्लेशों के प्रभाव में मनुष्य अहंकार जनित कार्य करने में प्रवृत्त होता है और फलस्वरूप उसे दुख भोगना पड़ता है। सब दुखों की निवृत्ति ही लक्ष्य है। निवृत्ति में भी अनुवृत्ति का अभाव परम लक्ष्य है। चित्त का परम लक्ष्य। मनुष्य के लिए सब दुखों की निवृत्ति ही अर्थ या चित्त का पहला लक्ष्य है। सब दुखों को समूल नष्ट करना ताकि उनके लौट आने की कोई भी संभावना ना रहे, परमार्थ या परम लक्ष्य है। सब कामनाओं के पूर्ण होने पर सर्व दुखों के मूल क्लेशों की निवृत्ति होती है, तब परमार्थ सिद्धि होती है। सत चित्त आनंदमयता की उपलब्धि ही सब कामनाओं की पूर्णता है। सदगुरु के दिए हुए साधन के प्रभाव से प्राप्त चित्त की प्रसन्नता ही आनंद है। चित्त सभी दुखों का अंत तत्पश्चात सब सद्गुणों का उदय कराता है। इस प्रकार आत्मा की नित्यता के ज्ञान की उपलब्धि सत है। इन तीन सत चित्त आनंद पुरुष का सच्चा स्वरूप है। वास्तविक आवश्यकताएं क्या हैं? मनुष्य को स्वभावतः ही सत चित्त एवं आनंद की नितांत आवश्यकता अनुभव होती है। ये तीन मानवीय चित्त की वास्तविक आवश्यकताएं हैं और इनका उसकी आत्मा के बाहर किसी भी चीज से कोई संबंध नहीं है। ये तो उसके अपने स्वरूप के निहित गुणधर्म हैं। मनुष्य को आनंद की प्राप्ति कैसे होती है? जब मनुष्य भाग्यशाली होकर किसी सदगुरु की कृपा प्राप्त कर लेता है और उसकी शिक्षाओं का प्रेम पूर्वक पालन करता हुआ अपना सारा ध्यान अंतर्मुखी करने में समर्थ हो जाता है, तब वह अपने चित्त की सारी इच्छाओं को पूर्ण कर संतोष या सच्चे आनंद की प्राप्ति कर सकता है। सर्वव्यापी चेतना कैसे प्रकट होती है? जिस प्रकार चित्त जब संतुष्ट हो जाता है तब मनुष्य जिस वस्तु या विषय पर भी चाहे उस पर अपना सारा ध्यान केंद्रित कर सकता है और ध्यान के उस विषय के समस्त पहलुओं का उसे आकलन हो जाता है। अतः प्रकृति के सभी रूपांतरों में, जिसमें प्रकृति की आदि अभिव्यक्ति ओम या शब्द तक की सभी रूपांतर शामिल हैं। निहित चित्त अर्थात चेतना धीरे धीरे उसमें प्रकट होने लगती है और उसकी धारा में तल्लीन होकर मनुष्य को पश्चाताप होने लगता है और वह अपने ईश्वर की ओर, sanatan परमपिता की ओर लौटना शुरू करता है जहां से वह गिरा था। शाश्वत अस्तित्व का ज्ञान कैसे होता है? मनुष्य को अपनी वास्तविक स्थिति तथा माया की इस सृष्टि के स्वरूप का बोध होता है, तब उसे इस सृष्टि पर पूर्ण सत्ता प्राप्त हो जाती है और वह धीरे धीरे अविद्या की सब रचनाओं को हटाता है। इस प्रकार माया की सृष्टि के नियंत्रण से मुक्त होकर वह अपनी आत्मा को अविनाशी एवं नित्य विद्यमान सत्य तत्व के रूप में पहचान लेता है। इस प्रकार आत्मा का शाश्वत अस्तित्व सत्य उसके समक्ष उजागर हो जाता है। चित्त का मुख्य लक्ष्य कैसे प्राप्त होता है? चित्त की सभी आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाने के बाद, सत चित्त एवं आनंद की प्राप्ति हो जाने के बाद सब दुखों की जननी अविद्या क्षीण हो जाती है और उसके साथ परिणाम स्वरूप इस संसार के सब क्लेश जो समस्त प्रकार के दुखों की जड़ हैं, सदा के लिए निरस्त हो जाते हैं। इस प्रकार चित्त का मुख्य लक्ष्य प्राप्त हो जाता है। तब सभी कामनाओं के पूर्ण होने से परमार्थ की सिद्धि, गुणों की अभिव्यक्ति से आत्मा की अपने स्वरूप में स्थिति हो जाती है। इस अवस्था में मनुष्य ईश्वरीय प्रकाश को केवल प्रतिबिंबित ही नहीं करता, बल्कि परम तत्व के साथ सक्रिय रूप से एकात्म हो जाता है। वही कैवल्य है। मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति कैसे होती है? इस अवस्था में समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति एवं परम लक्ष्य की प्राप्ति हो जाने से चित्त पूर्णता शुद्ध हो जाता है और आध्यात्मिक प्रकाश को केवल प्रतिबिंबित करने के स्थान पर अब वह उसे प्रत्यक्ष अभिव्यक्त करने लगता है। इस प्रकार नाद ब्रह्म से शुद्ध और अभिषिक्त होकर मनुष्य अभिषिक्त तारणहार बन जाता है। आत्मिक प्रकाश के साम्राज्य में वह प्रवेश कर ईश्वर पुत्र बन जाता है। इस अवस्था में मनुष्य को बोध हो जाता है कि वह ब्रह्मांड में व्याप्त सर्वव्यापी प्रणव अर्थात ईश्वर का ही एक अंश है और वह अपने पृथक अस्तित्व की अहममय कल्पना त्याग कर शाश्वत परम तत्व के साथ एक हो जाता है, अर्थात परमपिता ईश्वर में विलीन होकर स्वयं वही बन जाता है। ईश्वर के साथ यह एकात्मकता ही कैवल्य है। यही समस्त सृष्ट जीवों का अंतिम लक्ष्य है। तब स्वाध्याय ओम का ध्यान ही यज्ञ है। सभी स्थितियों में माया के द्वैत जैसे सर्दी और गर्मी, दुख और सुख आदि में संबुद्धि तप है। आत्म तत्व के उपदेश सुनना, मनन करना एवं निधिध्यासन ही स्वाध्याय है। प्रणव ओम ध्वनि ही ब्रह्म एकमात्र मार्ग है। इसमें आत्मसमर्पण ब्रह्म निधान है।
धैर्य, विश्वास एवं पवित्र कार्य का स्पष्टीकरण। सुख उपभोग एवं दुख दोनों में धैर्य पूर्वक मन और इंद्रियों का समभाव बनाए रखना तप है। आत्मा के बारे में श्रवण, सुनना, मनन, गहरे मनोयोग के साथ उस पर सोचना तथा निधिध्यासन, आत्मा की सच्ची प्रतीत के बारे में धारणा बनाना, जैसे मैं क्या हूं, कहां से आया हूं, कहां जाऊंगा, किस लिए यहां आया हूं आदि आत्मा से संबंधित बातों का चिंतन स्वाध्याय है। आत्मा का ओम ध्वनि ब्रह्मनाद में विलीनकरण या ब्रह्म निधान है, जिसे मोक्ष प्राप्ति के लिए किया गया पवित्र कार्य कहते हैं, और यही एक रास्ता है जिससे मनुष्य अपने ईश्वरत्व या परमपिता सत्व के पास पहुंच सकता है। श्रद्धा, वीर, स्मृति व समाधि के अनुष्ठान से उसका आविर्भाव होता है। हृदय में स्वभावता उत्पन्न प्रेम के वेग की तीव्रता श्रद्धा है। प्रणव शब्द कैसे प्रकट होता है? श्रद्धा, वीर, स्मृति तथा समाधि की संवर्धन से एक पवित्र प्रणव शब्द सहज ही प्रकट हो जाता है। प्रेम का गुण पवित्र जीवन जीने के लिए हृदय के सहज प्रेम की नितांत आवश्यकता होती है। जब प्रकृति का यह स्वर्गीय देन हृदय में प्रकट होती है, तब यह मनुष्य की संपूर्ण प्रणाली से क्षोभ विक्षोभ के सारे कारणों को हटाकर उसे पूर्णतः शांत कर सामान्य अवस्था में ले आती है और शरीर की आधारभूत शक्तियों को नवजीवन प्रदान कर सारे विजातीय तत्वों को प्राकृतिक तरीकों से बाहर निकाल देती है। इस प्रकार श्रद्धा मनुष्य को तन मन से पूर्ण स्वस्थ कर प्रकृति के मार्गदर्शन को सही ढंग से समझ पाने में योग्य बनाती है। जब मनुष्य में यह श्रद्धा विकसित हो जाती है, तब मनुष्य अपने तथा अपने इर्द गिर्द के सभी लोगों के सच्चे स्वरूप को समझने में योग्य हो जाता है। श्रद्धा जब विकसित होकर गहरी हो जाती है, तब यह मनुष्य को ईश्वर तुल्य महात्माओं की संगति प्राप्त कर सदा के लिए मुक्त हो जाने का सौभाग्य प्रदान करती है। इस श्रद्धा के बिना मनुष्य ना तो प्राकृतिक रूप से सहज जीवन जी सकता है, ना ही अपने कल्याण के लिए योग्य व्यक्ति की संगत में रह सकता है। प्रकृति के मार्गदर्शन को समझ पाने में गलतियां करने के कारण वह अवांछनीय तत्व अपने शरीर में ले लेता है। उसके कारण वह प्राय विक्षुब्ध रहता है और फलस्वरूप उसका शरीर और मन दोनों दुख का कारण बनते हैं। उसे किसी प्रकार की कोई शांति नहीं मिलती और उसका जीवन भारभूत बन जाता है। इसलिए इस स्वर्गीय देन रूप श्रद्धा का संवर्धन मोक्ष प्राप्ति के लिए मुख्य आवश्यकता है। इसके बिना मोक्ष की प्राप्ति के मार्ग पर एक कदम भी चल पाना मनुष्य के लिए असंभव है।
श्रद्धा पूर्वक सदगुरु की सेवा करने से तथा उनके उपदेशों का प्रेम से पालन करने से वीर लाभ होता है। सभी गुरुजन दुख हरने वाले, संशय का निवारण करने वाले, शांति प्रदान करने वाले सत हैं। उनका संग ब्रह्म के संग के समान करने योग्य है। इसके विपरीत असत हानिकारक है। उन्हें विष के समान वर्जित मानना चाहिए। यह सृष्टि वास्तव में कुछ ना होकर परमपिता ईश्वर या सत तत्व की पृष्ठभूमि पे खेला गया प्रकृति का भाव नाट्य है। यह परमपिता ही इस सृष्टि के परम गुरु हैं। इसलिए इस सृष्टि में इस परम गुरु या परमपिता के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं। जो दिखाई देता है वह प्रकृति के नाट्य के अनेक विध पहलुओं के कारण अनेक रूपों में दिखाई देता है। इस सृष्टि में जो भी चीज हमारे दुख और संशय को दूर कर हमें शांति देती है, चाहे वह सजीव हो या निर्जीव, और कितनी भी तुच्छ या नग्न क्यों न प्रतीत होती हो, वह हमारे परम आदर का पात्र है। अन्य लोग उसे चाहे नीच से नीच और तिरस्कार के पात्र मानते हों, तब भी उसे सत्य तारणहार मानना चाहिए और उसकी संगत को सत्संग या ईश्वर के साथ का संग। जो चीज इसके विपरीत परिणाम उत्पन्न करती है, अर्थात हमारी शांति को ध्वस्त कर हमारे मन में संशय उत्पन्न करती है, हमारे दुखों का जन्म देती है और उसे असत समसत अच्छाइयों का नाश मूल समझकर वार्ज मानना चाहिए और उससे दूर ही रहना चाहिए। मनुष्य सोचते हैं भगवान पंच महाभूतों में वास करते हैं। मनीषीगण सोचते हैं कि वे स्वर्ग या दिव्य लोकों में वास करते हैं। कुछ जन सोचते हैं कि वह काठ और पत्थर मूर्तियों या प्रतीकों में वास करते हैं, परंतु योगी उन्हें अपनी आत्मा में पाता है। मोक्ष प्राप्ति के लिए मनुष्य ऐसे साधनों को चुनते हैं जिन्हें वे अपने क्रम विकास की अवस्था के अनुसार समझ सकते हैं। अतः चूंकि साधारणतः लोग रोग को भयंकर विपदा मानते हैं और विविध क्रमानुसार जल लेने से रोग को दूर किया जा सकता है, इसलिए अज्ञानी जन जल को ही भगवान मान लेते हैं। मनीषीगण अपने अंदर प्रकाशमान विद्युत शक्ति संपन्न ज्योति को समझ सकते हैं। सब विक्षोभों के कारण को दूर कर उनकी संपूर्ण प्रणाली को शांत कर उन्हें सामान्य अवस्था में ले आने वाली और उनकी आधारभूत शक्तियों को नवजीवन से भरकर उनके शरीर एवं मन को पूर्णतः स्वस्थ करने वाली इस ज्योति के लिए उनमें श्रद्धा उमड़ पड़ती है। तब वे इस ज्योति को ही भगवान या अपना तारणहार मानते हैं।
अनेक लोग मूर्ति में अपनी पूर्ण श्रद्धा समर्पित कर देते हैं। इस प्रतीक के लिए उनके हृदय में श्रद्धा भाव बढ़ती जाती है और यह श्रद्धा अपने गुणधर्म के अनुसार उनमें समत विक्षोभ के कारण को दूर कर उनकी संपूर्ण प्रणाली को शांत कर सामान्य अवस्था में ले आती है और उनकी आधारभूत शक्तियों को नवजीवन से भर देती है। जबकि योग जन संपूर्ण स्थूल जगत पर नियंत्रण स्थापित कर चुके होते हैं, उन्हें बाह्य जगत में नहीं बल्कि अपने अंतर में ही स्थित आत्मा में ही ईश्वर की प्रतीति होती है। गुरु की संगति में रहने का अर्थ केवल शारीरिक रूप से उनके साथ रहना ही नहीं है, बल्कि मुख्यतः उसे सदैव अपने हृदय में रखना और तात्विक रूप से उसके साथ एकात्म होना और मन को सदैव उसके साथ जोड़े रखना होता है। किसी ईश्वर तुल्य वस्तु या व्यक्ति के संगत में रहने का अर्थ है उसके लिए हृदय में पूरी श्रद्धा रखना, अर्थात उसके प्रति हृदय का तीव्रतम स्वाभाविक प्रेम होना, जैसे कि पहले स्पष्ट किया जा चुका है। उसके रूप और गुणों को मन में स्पष्ट रखना और उसका चिंतन करना तथा उसके उपदेशों का अंतःस्फूर्ता, आज्ञाकारिता के साथ पालन करना। ऐसा करके जब मनुष्य अपने दिव्य बंधुओं के अत्यंत उन्नत अवस्था का अनुमान लगा पाने के योग्य हो जाता है, तब वह उसकी संगत पाने और उनमें से किसी एक की सहायता पाने का सौभाग्य प्राप्त कर सकता है, जिसे वह अपना आध्यात्मिक गुरु, सदगुरु बना ले। तो सार यह हुआ कि वीर या नैतिक वीरत्व श्रद्धा के संवर्धन से, अर्थात अपने हृदय के स्वाभाविक प्रेम को अपने गुरु को अर्पित करने के सदैव गुरु के साथ रहने से, आंतरिक रूप से और गुरु के द्वारा दिए गए उत्स्फूर्त उपदेशों का श्रद्धापूर्वक पालन करने से प्राप्त किया जा सकता है। वह वीर्य यम नियम के अनुष्ठान से दृढ़ता से स्थिर होता है। अहिंसा, सत्य, अचौर्य, ब्रह्मचर्य, अपिग्रह आदि यम हैं। शौच, संतोष, सदगुरु के उपदेश का पालन आदि नियम है। वीर्य नैतिक वीरत्व की दृढ़ता, अहिंसा, सत्य, चोरी न करना, अस्तेय, प्राकृतिक जीवन शैली, ब्रह्मचर्य, आवश्यकता से अधिक वस्तुओं का संग्रह न करना, अपिग्रह आदि यम तथा शौच, शरीर एवं मन की शुद्धि, सब परिस्थितियों में संतोष एवं गुरु के उपदेशों का पालन आदि नियमों के आचरण से प्राप्त होती है। शौच का अर्थ शरीर को अंदर और बाहर से स्वच्छ करके सब विजातीय तत्वों को निकाल देना।
जो यदि अंदर ही रह जाएं तो सड़कर शरीर में नाना प्रकार के रोग उत्पन्न करते हैं तथा मन से सब प्रकार की पूर्वाग्रह, पूर्व धारणाएं आदि निकाल देना है। प्राकृतिक जीवन शैली क्या है, इसे समझने के लिए यह अप्राकृतिक जीवन शैली से कैसे भिन्न है यह समझना होगा। जीवन शैली खाने के पदार्थ, रहने का स्थान तथा संगत पर निर्भर करती है। प्राकृतिक ढंग से जीवन जीने के लिए मनुष्यतर अवनत कोटि के प्राणी इनका अपनी मूलभूत प्रवृत्तियों तथा शब्द, स्पर्श, रस, रूप, गंध के संवेदी प्रवेश द्वारों पर अधिष्ठित प्राकृतिक पहरियों की सहायता से चयन कर सकते हैं। परंतु मनुष्यों में साधारणतः यह इंद्रियां शैशव काल से ही इतनी विकृत हो चुकी हैं कि इनकी निर्णय क्षमता पर भरोसा नहीं किया जा सकता। इसलिए हमारी प्राकृतिक आवश्यकताएं क्या हैं यह समझने के लिए हमें अवलोकन, प्रयोग एवं बुद्धि पर निर्भर होना पड़ेगा। मनुष्य के लिए प्राकृतिक आहार क्या है? सर्वप्रथम अपने प्राकृतिक आहार का चयन करने के लिए हमें अपनी अवलोकन दृष्टि खाने और पाचन के अवयवों पे अर्थात दांत तथा पाचन नली प्राणियों को उनके आहार की ओर प्रवृत्त करने वाली ज्ञान इंद्रियों की मूलभूत प्रवृत्तियों तथा शिशुओं के आहार की ओर घुमानी होगी। दांतों का अवलोकन। दांतों का निरीक्षण करें तो हम यह देखते हैं कि मांस भक्षी पशुओं के सामने के दांत अधिक विकसित नहीं होते हैं, परंतु उनके बगल के दांत जिनसे वे अपने शिकार को पकड़ते हैं काफी लंबे, चिकने और नुकीले होते हैं। इनके बाद स्थित दाढ़ के दांत भी नुकीले होते हैं, परंतु ये ऊपर नीचे के दांत एक दूसरे के ऊपर बैठते नहीं बल्कि एक दूसरे के बीच में बैठते हैं, जिससे मांस को फाड़ कर उसके तंतु अलग किए जा सकते हैं। घास पात खाकर जीने वाले पशुओं के सामने के दांत काफी बड़े होते हैं, उनके बाद के दांत बहुत छोटे होते हैं। रूप में प्रयुक्त करने के लिए बड़े भी होते हैं, जैसे हाथियों के होते हैं। दाढ़ के दांतों का ऊपरी भाग चौड़ा होता है और इसके केवल दोनों तरफ ही इनेमल होता है। फलाहारी पशुओं के सभी दांत साधारणतः एक समान लंबाई के होते हैं। बगल के दांत कैनाइंस थोड़े से बाहर की ओर निकले हुए होते हैं। शंकु आकार के कोनिकल तथा अतीक्ष्ण ब्लंट जो स्पष्टता शिकार को पकड़ने के लिए नहीं बल्कि जोर लगाने के लिए होते हैं। दाढ़ के दांतों का ऊपरी भाग चौड़ा होता है और उनकी भोजन को पीसने की क्रिया से सतह का क्षय ना हो इसलिए उन पर एनामल होता है, परंतु ये मांस चबाने के लिए दांतों के समान नुकीले नहीं होते हैं।
दूसरी ओर सर्वभक्षी प्राणियों में जैसे भालू आदि सामने के दांत इंसिजर घास पात खाने वाले प्राणियों के उन दांतों के समान होते हैं। बगल के दांत कैनाइंस मांस भक्षियों की तरह और चबाने के दांत मोलर्स दोनों प्रकार का खाद खाने के काम में आने के लिए नुकीले भी होते हैं और चौड़े भी। अब यदि हम मनुष्य के दांतों की रचना का अवलोकन करें तो हम देखते हैं कि मनुष्य के दांत मांस भक्षियों के समान नहीं होते, ना ही ये घास पात खाने वाले प्राणियों की तरह होते हैं और ना ही सर्वभक्षियों की तरह। मनुष्य के दांत फलाहारी पशुओं के दांतों के एकदम मिलते जुलते होते हैं, इसलिए युक्ति संगत निष्कर्ष यही है कि मनुष्य फलाहारी प्राणी है। मनुष्य के लिए उपयुक्त पौधे के किसी भी भाग को फल कहा जा सकता है। swamiyukteshwargiri जिस फलाहार का यहाँ उल्लेख कर रहे हैं उनमें सब्जियां, सूखा मेवा और अन्य ध्यान आदि सम्मिलित हैं। इसके विषय में पूर्ण जानकारी के लिए आप निरोगी आहार अवश्य देखें। पाचन नली का अवलोकन। पाचन नली के अवलोकन में हम देखते हैं कि मांस भक्षी पशुओं की आंतें उनके मुख से गुदा तक की शरीर की लंबाई से तीन से पाँच गुना अधिक लंबी होती हैं और उनका पेट लगभग पूरी तरह से गोल होता है। घास पात खाने वाले पशुओं की आंतें उनकी शरीर की लंबाई से 20 से 25 गुना अधिक लंबी होती हैं और उनका पेट लंबा सा होता है। परंतु फलाहारी प्राणियों की आंतें उनके शरीर की लंबाई से 10 से 12 गुना लंबी होती हैं। उनका पेट मांसभक्षी प्राणियों के पेट से अधिक चौड़ा होता है और ड्यूडोनियम तक उनका विस्तार पहुंचता है, जो दूसरे पेट का काम करता है। मनुष्यों में ठीक यही रचना पाई जाती है। यद्यपि शरीर रचना विज्ञान कहता है कि मनुष्य की आंतें उसके शरीर की लंबाई से तीन से पाँच गुना अधिक लंबी होती हैं। यहाँ मनुष्य की शरीर की लंबाई को मुख से गुदा तक ही गिनने के स्थान पर सिर से पांव तक गिनकर शरीर की रचना विज्ञान भूल कर रहा है। अतः हम पुनः इसी निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि मानव फलाहारी प्राणी है। ज्ञान इंद्रियों का अवलोकन। प्राणियों के लिए कौन सा खाद्य उपयुक्त है, इसे उनकी ज्ञान इंद्रियां ही सही मायने में तय कर सकती हैं। ज्ञान इंद्रियों की स्वाभाविक प्रवृत्तियों का यदि हम अवलोकन करें तो हम देखते हैं कि जब किसी मांस भक्षी प्राणी को उसका भक्ष्य दिखाई पड़ता है तो उसे इतनी खुशी होती है कि उसकी आंखें भी चमकने लग जाती हैं। वह सीधे अपने शिकार पर टूट पड़ता है और उससे बहने लगने वाले रक्त को कई दिन के भूखे की तरह चाटने लग जाता है। इसके विपरीत घास या पत्ता पर रक्त के थोड़े से छींट पड़े भी हों तो घास पात पर जीने वाले प्राणी अपने उस स्वाभाविक खाद की ओर देखते भी नहीं हैं, उसे स्पर्श करना तो दूर ही रहा। उनकी दृष्टि और गंध की इंद्रियाएं उन्हें अपने लिए दूसरी घास या पत्ते ढूंढने का निर्देश देती हैं और जब वह मिलती है तो वे उसे बड़े चाव के साथ खाते हैं। इसी प्रकार फलाहारी प्राणियों में भी हम यह देखते हैं कि उनकी ज्ञानेंद्रियां उन्हें पेड़ पौधों और खेतों के फलों की ओर निर्देशित करती हैं। मनुष्यों में हम देखें तो किसी भी मानव वंश के मनुष्यों की गंध, ध्वनि और दृष्टि की इंद्रियां उन्हें प्राणियों की हत्या करने में प्रवृत्त नहीं करती, बल्कि वे तो ऐसी हत्याओं के दृश्य को देख भी नहीं सकते। बूचड़ खाने हमेशा ही गांव से दूर रखे जाते हैं। मांस को खुला रखकर ले जाने के विरुद्ध भी कड़े नियम होते हैं। तो फिर क्या मांस को मनुष्य का प्राकृतिक आहार कहा जा सकता है, जब उसकी आंखें और नाक दोनों ही इसके विरुद्ध हैं, बशर्ते मसालों, नमक और चीनी की सुगंध से उन्हें धोखा ना दिया जाए। दूसरी ओर फलों को देखें तो उसकी महक, उनका दृश्य कितना आनंददायक लगता है, देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। यहाँ इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि विविध अन्य धानों और कंद मूलों की भी मन को भाने वाली सुगंध होती है। जब तक उन्हें पकाया ना गया हो, यद्यपि यह सुगंध बहुत मंद होती है। अतः इन अवलोकनों से भी हम फिर इसी निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि मानव फलाहारी प्राणी रहने के लिए ही बना है। बच्चों का भरण पोषण का अवलोकन। बच्चों के भरण पोषण का अवलोकन करें तो हम देखते हैं कि नवजात शिशु का आहार निसंशय केवल दूध ही है। माता के स्तनों में प्रचुर मात्रा में दूध नहीं बनता यदि वह अपने प्राकृतिक आहार के रूप में फल, सब्जियां और धन धान्य ना लें। व्याधि का कारण। अतः इन अवलोकनों से एकमात्र युक्ति संगत निष्कर्ष यही निकलता है कि मनुष्य के लिए सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक आहार विविध अन्य धान्य, फल, कंदमूल और पेय पदार्थों में दूध तथा शुद्ध पानी, जिसे खुली हवा और सूर्य प्रकाश पर्याप्त मिलता हो, यही है।
ये पदार्थ पाचन क्रिया में अवयवों की क्षमता के अनुरूप उचित मात्रा में ठीक से चबाकर लार से अच्छी तरह मिलाकर लिए जाएं तो सदा ही अच्छी तरह से पचते हैं। अन्य खाद्य पदार्थ मनुष्य के लिए अस्वाभाविक हैं और शरीर प्रकृति के साथ मेल ना खाने के कारण शरीर के लिए उनका अयोग्य होना अनिवार्य है। अतः जब ऐसे पदार्थ पेट में पहुंचते हैं तो उनका ठीक से पाचन नहीं हो पाता। रक्त के साथ मिलकर ये मल निस्सारण से संबंधित अवयवों में संग्रहित होते हैं। ये अवयव ऐसे पदार्थों के निस्सारण के लिए बने ही नहीं होने से ठीक से उन्हें बाहर निकाल नहीं पाते। जब ये पदार्थ बाहर निकल नहीं पाते तो गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुरूप ऊतकों के बीच दरारों में जमा हो जाते हैं और सड़ने के कारण मानसिक तथा शारीरिक आदि व्याधियों उत्पन्न करते हैं तथा मनुष्य को अकाल मृत्यु की गर्त में ढकेल देते हैं। बच्चों का विकास प्रयोग भी यह सिद्ध करता है कि शाकाहारी लोगों का अनुत्तेजक, अभिशोभक और स्वाभाविक आहार लगभग अनपावादात्मक रूप से बच्चों के मानसिक तथा शारीरिक दोनों ही प्रकार के विकास के लिए अत्यंत उपयुक्त होता है। इससे उनके मन, समझ, इच्छा शक्ति, मुख्य क्षमताएं, मनोवृत्ति तथा स्वभाव का अच्छा विकास होता है। प्राकृतिक जीवन शैली वासनाओं को शांत रखती है। हम देखते हैं जब काम वासना का दमन करने के लिए आत्यंतिक उपवास, शरीर पीड़न या जबरदस्ती एकांतवास आदि उपायों का अवलंब किया जाता है तो वांछित परिणामों की उपलब्धि कम ही देखने में आती है। परंतु प्रयोग करने से यह बात सामने आती है कि मनुष्य नैतिकता की महाशत्रु इन वासनाओं को उपरोक्त प्राकृतिक जीवन शैली के अनुरूप अनुत्तेजक आहार पर रहने के द्वारा सहज ही जीत सकता है। या होने पर मनुष्य को वह मना शांति प्राप्त हो जाती है जो हर मनोवैज्ञानी जानता है कि मानसिक क्रियाकलापों एवं दोष रहित समझ के लिए तथा निष्पक्ष सोच विचार के लिए सबसे अधिक लाभप्रद है। काम वासना प्रजनन की इस स्वाभाविक प्रवृत्ति के बारे में कुछ विस्तार में बताना यहाँ आवश्यक है। प्राणियों में आत्मसुरक्षा की प्रवृत्ति के बाद यही प्रवृत्ति सबसे अधिक बलवान है। अन्य सभी इच्छा वासनाओं के समान ही काम इच्छा भी एक सामान्य और असामान्य या विकृत अवस्था होती है। इसकी विकृत अवस्था अप्राकृतिक जीवन शैली के कारण शरीर में विजातीय तत्वों के जमा हो जाने से उत्पन्न होती है। काम वासना में प्रत्येक मनुष्य के स्वास्थ्य का अत्यंत सटीक माप यंत्र है। शरीर में जमा हुए विजातीय तत्वों के कारण तांत्रिकाओं पर दबाव पड़ता है, जिससे तांत्रिकाओं में विक्षोभ उत्पन्न हो जाता है।
इसका दबाव जनन इंद्रिय प्रणाली पर पड़ता है और पहले तो यह काम वासना में बढ़ोतरी के रूप में और बाद में इसकी क्षमता में उत्तरोत्तर ह्रास के रूप में व्यक्त होता है। यह काम विकार अपनी सामान्य अवस्था में रहा तो मनुष्य को व्याकुल बनाने वाली अन्य सभी वासनाओं से काफी मुक्त रखता है और यदा कदा ही काम वासना की तृप्ति की इच्छा जगाता है। यहाँ फिर से प्रयोग यही दर्शाता है कि जो लोग प्राकृतिक जीवन शैली के अनुसार जीवन जीते हैं उनमें यह वासना भी अन्य सब इच्छा वासनाओं के समान सामान्य होती है। जीवन रूपी वृक्ष की जड़ महत्वपूर्ण तांत्रिकाओं के अंतिम छोरों का संधि स्थल होने से विशेषतः संवेदनशील तांत्रिकाओं तथा मेरुदंड की तांत्रिकाओं का, जो मस्तिष्क के साथ जुड़ी होने के कारण पूरे शरीर में नवजीवन भर सकती हैं, जनन इंद्रियों को एक तरह से जीवन रूपी वृक्ष की जड़ कहा जा सकता है, जिसे यौन शक्ति के उचित प्रयोग का ज्ञान हो वह अपने शरीर और मन को स्वस्थ रख सकता है और सुखी जीवन बिता सकता है। यौन स्वास्थ्य के व्यावहारिक सिद्धांतों की शिक्षा इसलिए नहीं दी जाती है क्योंकि जनता इसे गंदा और अश्लील मानती है। इस प्रकार इस विषय में अंधेरे में ही रहकर मानव जाति प्रकृति को पर्दे में ढकने का प्रयास करती है, क्योंकि उसे प्रकृति अपवित्र लगती है। मानव यह भूल जाता है कि प्रकृति सदा ही पवित्र है। अपवित्रता और अश्लीलता तो सारी मनुष्य के दिमाग में है, प्रकृति में नहीं। इसलिए यह स्पष्ट है कि काम शक्ति के अनुचित प्रयोग के खतरों से अनजान और, और अप्राकृतिक जीवन शैली के परिणाम स्वरूप नसों में उत्पन्न होने वाली उत्तेजना से विवश हुआ मनुष्य बुरी आदतों का शिकार बनकर जीवन में कष्टकारक व्याधियां भोगता है और अकाल मृत्यु का ग्रास बन जाता है। मनुष्य का निवास स्थान। दूसरी बात है हमारा निवास स्थान। जब हम किसी पहाड़ या विस्तीर्ण मैदान या बगीचे की शुद्ध हवा में श्वास लेने के बाद किसी भीड़ भाड़ वाले कमरे में प्रवेश करते हैं तो तत्क्षण मन में जो उद्विग्नता पैदा होती है उससे यह बात तो सहज ही हमारी समझ में आ सकती है कि नगर या किसी भीड़ भाड़ से युक्त स्थान का वातावरण मनुष्य के निवास के लिए अप्राकृतिक स्थान है। प्रकृति के अनुसार तो पर्वत माथे या खुले मैदान अथवा बगीचे का या वृक्षों के नीचे दूर तक फैली हुई सूखी जमीन का ताजा वातावरण ही मनुष्य के निवास के लिए उपयुक्त स्थान है। मनुष्य को अपने क्रिया अभ्यास के लिए और जीवन के लिए ऐसे स्थान की प्राप्ति हो सके जो कि उपयुक्त हो, इसीलिए लखनऊ उत्तर प्रदेश में आश्रम निर्माण या kriyayoga मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। लखनऊ उत्तर प्रदेश में पहाड़ तो लाए नहीं जा सकते हैं, इसलिए संपूर्ण बगीचे का निर्माण और खुले वातावरण का निर्माण वहां पर उपलब्ध है। swamiyukteshwargiri की शिक्षा अनुसार मनुष्य भोजन ग्रहण कर सके, इसलिए वहां पर पूर्णतः ऑर्गेनिक भोजन उत्पादन किया जा रहा है और दुग्ध आदि का सेवन कर सके, इसलिए वहां पे दिव्य पशुशाला का भी निर्माण किया जा रहा है, जहां पे मनुष्य पूर्णतः स्वच्छ आहार एवं दुग्ध ग्रहण कर सकेंगे। हमारी संगत कैसी हो? यदि हम अपनी अंतरात्मा के निर्देशों की ओर ध्यान देंगे और अपनी स्वाभाविक प्रवृत्तियों को देखेंगे तो तुरंत हमें पता चल जाएगा कि हमें वे लोग अच्छे लगते हैं जिनके पास जाते ही हमारा मन प्रसन्न हो जाता है और हमारे तंत्र को शांत करते हैं, हमारे अंदर नवजीवन भर देते हैं, हमारा स्वाभाविक प्रेम को विकसित करते हैं और इस प्रकार हमारी व्यथाओं को दूर कर हमें शांति प्रदान करते हैं। दूसरे शब्दों में हमें सत या त्राणदाता की संगत में रहना चाहिए और असत की संगत, जैसे कि पहले स्पष्ट किया जा चुका है कि दूर रहना चाहिए। सत के संग रहने से तन मन के पूर्ण स्वास्थ्य का आनंद भी प्राप्त होता है और आयु भी बढ़ती है। और इसके विपरीत यदि हम अपनी अंतरात्मा के आदेशों की ओर कोई ध्यान ना देकर प्रकृति के संकेतों का उल्लंघन करते जाते हैं, कहा जाता है ऐसी बातों का संग करते हैं, तो विपरीत परिणाम ही भोगना पड़ता है, जिससे हमारा स्वास्थ्य खराब हो जाता है और आयु घट जाती है। प्राकृतिक जीवन शैली और शौच की आवश्यकता। इस प्रकार प्राकृतिक जीवन शैली यम के पालन में सहायक होती है। उसी प्रकार शरीर एवं मन की शुद्धता नियम के पालन में महत्वपूर्ण होती है। उस पूर्ण शुद्धता को प्राप्त करने के लिए हर संभव चेष्टा करनी चाहिए। मेरा नाम देवांशु है और मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि नित्य प्रतिदिन आप kriyayoga का अभ्यास अवश्य करें। नमस्कार एवं धन्यवाद।